जय संगरी किसान भाइयों, ये गाय ऐसी हरकतें क्यों कर रही है, तो हमें इससे समझने के लिए ये गाय के क्या हुआ कि जो हमने इसको खाना खिलाया, जो हमने इनको बाटा किया है, गर्मी में किसान भाई ध्यान दे, अवश्य ध्यान दे कि पशुओं को जो दलिया होता है वो अगर आपने अगर गर्म नहीं किया या उसे पकाया नहीं है या आध कच्चा आपने खिला दिया तो ऐसी सिचुएशन पशुओं के साथ बनती है। तो आप कोशिश करें कि आप अपने पशुओं को दलिया पका कर ही खिलाएं। हमारी ये थोड़ी सी गलती रही कि हमने एक दिन ही एक दिन ही इनको कच्चा दलिया खिला दिया और थोड़ा क्वांटिटी में ज़्यादा खिला दिया, तो ये गाय के पाचन नहीं हुआ तो इसके पेट दर्द करने लग गया, या इसे अपन आपरा भी बोल सकते हैं अपनी भाषा में, या डाइजेशन नहीं हुआ हम ये बोल सकते हैं। तो ये गाय अब कुछ नहीं खा रही है, इसके सामने हरा पड़ा हुआ है, हरा तक किसने छोड़ दिया है, हरा सूखा और बाटा तक ये नहीं खा रही है। सामने हरा होते हुए ये खाने खा नहीं रही है और बस ये भाग दौड़ कर रही है, ऊपर बैठ रही है, उठ रही है, बैठ रही है, उठ रही है, ऐसे ही कर रही है। तो ये अगर किसान भाइयों आपके पशुओं में भी आपको ये लक्षण दिखते हैं या आपको ऐसा लगता है तो ये अधिकतर पशुओं में अपाचन या डाइजेशन नहीं होता है, या आप अध कच्चा या ज़्यादा क्वांटिटी में गर्मी में बाटा खिला देते हैं तो ये कारण होते हैं। तो इसमें इसमें पशुओं के पेट दर्द करने लग जाता है। तो किसान भाई इसका इलाज के लिए आप देसी घरेलू उपाय कर सकते हैं। इसके लिए आप मीठा सोडा, आप पचास ग्राम मीठा सोडा लें, आप दस ग्राम आप जो दस ग्राम आप दस ग्राम आप हींग ले सकते हैं, जो गीली हींग आती है, आली हींग आती है, वो हींग ले सकते हैं आप दस ग्राम। और मीठा सोडा लें और सरसों का तेल लें पचास पचास एम एल सरसों का तेल, और इसे आप अपनी गाय या भैंस हो जिसे भी अपाचन हुआ है या उसे खाना डाइजेशन नहीं हुआ है तो आप उसे ये नाल में भरकर एक ही बार में अपने पशु को पिला दें। एक नाल लें या जिसका मुंह तीखा हो उसके मुंह में डालकर, ध्यान रखें कि किसान भाई उसका जीभ ना पकड़े। अगर आप जीभ पकड़ते हैं तो पशुओं के जो वो अपन दे रहे हैं दवाई वो इधर उधर चली जाती है और पशुओं के फेफड़े में भी चली जाती है, तो कई बार वो बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। तो किसान भाई ध्यान रखें कि आप अपने पशु का जीभ ना पकड़ें और डायरेक्ट उसे सौ ग्राम मीठा सोडा, दस ग्राम हींग जो गीली होती है और पचास एम एल सरसों का तेल, इसे एक साथ अपने पशु को सुबह के एक टाइम सुबह के टाइम पिला दें, एक टाइम शाम के तरह पिला दें। एक टाइम पिलाने के बाद ही आपका पशु रिलीफ हो जाएगा। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय गौ माता।